Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ पोहे से बने हुए कटलेट की रेसिपी, जो कि सभी के फेवरेट होते हैं। तो आइए बनाते हैं पोहे के स्वादिष्ट और टेस्टी कटलेट्स। कटलेट बनाने के लिए हम लेंगे एक कप पोहे। पोहे आप कोई से भी ले सकते हो। इनको हम वॉश कर लेंगे, अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि इसमें मिट्टी धूल जो भी होगा वो निकल जाएगा। तो दो से तीन बार हमें इनको अच्छे से धो लेना है। मैंने ये धोकर तैयार कर लिए। अब हम एक गिलास पानी डालेंगे और तीन से चार मिनट के लिए इनको रेस्ट पर रख देंगे ढककर। उसके बाद इनको धोकर तैयार कर लेंगे। तो ये मैंने धोकर तैयार कर लिए हैं, देखिए इस तरीके से। उसके बाद पानी हमें बिल्कुल अच्छे से निकाल देना है इनका। उसके बाद इस तरीके से जैसे आटा गूंथते वैसे ही इनका इसका डो बनाकर तैयार कर लेना है। तो इस तरीके से मसलेंगे तो आराम से डो तैयार हो जाएगा बड़ी आसानी से। तो देखिए इस तरीके से इकट्ठा कर लेंगे मसलते हुए और डो के फॉर्म में ले आएंगे इसे। तो ये मैंने तैयार कर लिया, इसको साइड में रख देंगे हम। फिर हम लेंगे उबले हुए आलू, तीन आलू लिए मैंने उबले हुए, देखिए इस साइज के। ये ठंडे कर लेने हैं हमें, फिर इनको ग्रेट कर लेंगे। तो ये मैंने इनको कद्दूकस कर लिया है आलूओं को। आप आलूओं को मैश भी कर सकते हो। अब हम डालेंगे इसमें टमाटर। तो दो टमाटर को मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है, इनका पल्प अलग कर दिया है। एक प्याज और दो हरी मिर्ची, इनको भी मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। यदि आप लहसुन प्याज नहीं खाते हो तो स्किप कर सकते हो। अब हम डालेंगे इसमें धनिया पत्ती। तो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अब हम मसाले ऐड करेंगे। लाल मिर्च पाउडर एक तिहाई चम्मच। फिर हम डालेंगे इसमें जीरा पाउडर एक चौथाई चम्मच। फिर हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर आधी चम्मच। फिर हम डालेंगे हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच। फिर हम इसमें डालेंगे गरम मसाला एक चौथाई चम्मच से भी कम। फिर हम डालेंगे इसमें अमचूर पाउडर एक चौथाई चम्मच। नमक टेस्ट के अनुसार आधा चम्मच। मसाले आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हो, कम या ज़्यादा। अब हम डालेंगे इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट, जिंजर गार्लिक पेस्ट। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें। और यदि आप लहसुन नहीं खाते हो तो स्किप कर सकते हो, ओनली अदरक को भी क्रश करके डाल सकते हो। अब हम डालेंगे इसमें कसूरी मेथी, इसको हल्का सा क्रश कर लेंगे, इस तरीके से डाल देंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने पोहे का आटा लगाकर तैयार किया है, पोहे का डो लगाकर तैयार किया है, उसको डाल देंगे। इस तरीके से मिक्स करेंगे इसमें तोड़ करके, और फिर इससे हम इसको अच्छे से गूंथ लेंगे। जैसे आटा गूंथते हैं वैसे ही हमें डो लगाकर तैयार करना है आलू से और पोहे से और सब्जियों से। तो इस तरीके से हाथ की सहायता से मिक्स करते जाएंगे, इसको डो फॉर्म में ले आएंगे मिक्स करते हुए। बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है, इसलिए ये मिश्रण ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। यदि आपको लगता है तो इसमें थोड़ा सा आटा मिक्स कर सकते हो आप, यदि गीला लगता है तो बेसन भी कर सकते हो मिक्स।
अब हम इस तरीके से तैयार कर लेंगे। तो ये मैंने डो फॉर्म में तैयार कर लिया है मिक्स करके अच्छे से। इसी तरीके से हमें बिल्कुल अच्छे से तैयार करना है। अब हम इससे कटलेट्स बनाकर तैयार करेंगे। ये लिया है मैंने राइस फ्लोर, तो देखिए ये मैंने ले लिया है। अब हम चिकने हाथ करेंगे, पहले ऑयल या घी से हाथों को ग्रीस कर लेंगे, चिकना कर लेंगे। उसके बाद छोटी सी लोई लेंगे, जैसे पेड़ा बनाते हैं वैसे ही, जैसे लोई लेते हैं रोटी की वैसे ही, और इस तरीके से गोल कर लेंगे और फिर कटलेट्स का आकार देंगे। इससे पहले इकट्ठा कर लेना है हमें, उसके बाद इसको प्रेस करना हाथ की सहायता से। तो देखिए बड़ी आसानी से कटलेट बन जाएगी और शेप दे देनी है। और उसके बाद दूसरी लोई लेंगे, सेम तरीके से हम दूसरी लोई को भी तैयार कर लेंगे। इसी तरीके से कटलेट्स बनानी है। उसके बाद हम इस, इनको चावल के आटे से कोट करेंगे राइस फ्लोर से। तो देखिए दूसरी भी मैंने इस तरीके से तैयार कर ली है। तो फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ, जिससे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप मेरे सभी वीडियोज़ को सबसे पहले देख सको। अब हम इन कटलेट्स को राइस फ्लोर से कोट कर देंगे अच्छे से और इसी तरीके से सभी कटलेट्स को बनाकर तैयार कर लेंगे। मैंने सभी कटलेट्स को बनाकर तैयार कर लिया है, देखिए इसी तरीके से तैयार करना है। अब हम इनको फ्राई करेंगे, तो इनको साइड में रख देंगे और एक फ्राई पैन को गैस पर रखेंगे और गैस को ऑन करके इस फ्राई पैन में डालेंगे ऑयल। ऑयल को हम गर्म कर लेंगे, बहुत ज़्यादा ऑयल भी नहीं डालना है हमें। तो हमें इनको ना तो डीप फ्राई करना है ना ही शैलो फ्राई, तो ये आधी डूब जानी चाहिए, इतना ऑयल हमें डालना है। अब हम तेल गर्म होने के बाद इसमें इस तरीके से कटलेट्स को रख देंगे और सावधानी से रखना है क्योंकि तेल गर्म है तो हाथ जल सकता है। तो इस तरीके से धीरे धीरे हम सभी कटलेट्स को रख देंगे, जितने हमारी फ्राई पैन में आएंगे उतनी कटलेट्स रख देंगे। तो देखिए ये मैंने रख दिए। गैस का फ्लेम रखेंगे मीडियम और इनको हम क्रिस्पी होने तक, गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए आधी डूब गई है तेल में, इतना ही हमें तेल लेना है। अब हम पलट देंगे। तो देखिए ये थोड़ी सी कम सिकी है, कोई ज़्यादा सिक गई, कहीं ज़्यादा आंच लगती है कहीं कम लगती है, इसलिए तो हम उलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इनको सेक लेंगे। तो यदि आपको लगता है थोड़ी कच्ची रह गई तो वापस इसको पलट कर सेक सकते हो। तो फ्रेंड्स, और भी आपको नई नई रेसिपीज़ देखनी हो तो आप मेरे Facebook Page और Instagram पर विजिट कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, वहाँ से देखकर आप इन पेजेस पर जा सकते हो। तो देखिए अब हम इनको फिर से पलट देंगे और इस तरीके से घुमाते रहेंगे बीच बीच में और गोल्डन ब्राउन होने तक इनको हम फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा।
तो अब हम इन कटलेट्स को बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि ये अच्छे से सिक चुके हैं, एकदम क्रिस्पी हो चुके हैं, गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। इसी तरीके से हमें इनको सेक कर तैयार करना है और इसी तरीके से हम सभी कटलेट्स को सेलो फ्राई करके सेक कर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द। धन्यवाद।